Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
Hey champs, I'm Rakesh and watching coding champ. So guys यार आज के वीडियो में बहुत ही वैल्यूएबल चीज़ के बारे में बात करने वाला हूँ आप सबके लिए। गाइस आपको पता होगा 17 तारीख को आप सबका एग्जाम होने वाला है और सेमेस्टर का, बेसिकली फर्स्ट एंड थर्ड सेमेस्टर का, ठीक है। सो गाइस एग्जाम से अपेयर होने से पहले ये वीडियो डेफिनेटली आपको पूरा शुरू से लेकर एंड तक देखना है, क्योंकि बहुत सारे वैल्यूएबल चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। Like exam के टाइम में जो do's and Don'ts होते हैं, क्या क्या होते हैं उसके बारे में बात करेंगे, क्या एग्जाम टफ होने वाला है उसके बारे में बात करेंगे।
सो गाइज उसके साथ साथ बहुत सारे स्टूडेंट का admit card में दिक्कत आ रहा था, उसके बारे में बात करेंगे आज के वीडियो में। सो गाइज डेफिनेटली वीडियो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होगा आप सबके लिए, इसलिए गाइज वीडियो को एक लाइक जरूर कर दो, शेयर कर दो अपने सारे friends के साथ ताकि सबको इसके बारे में पता चले। एग्जाम में एग्जाम में अपेयर होने से पहले सबको ये वीडियो जरूर पहुंचा देना, ठीक है गाइस। ज़्यादा नहीं करेंगे, चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। बट यार उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया हो तो गाइस डेफिनेटली चैनल को Subscribe कर लेना, बेल आइकन को जरूर दबा देना, ठीक है गाइस। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस सबसे पहला चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ admit card का इशू। ये रहा admit card का इशू। क्या इशू आ रहा है? सो गाइस बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि मेरे को admit card नहीं आया है, मेरे पास admit card नहीं पहुंचा है, मेरे को मेल नहीं आया है। उस कंडीशन में आपको क्या करना चाहिए? पहला थिंग आपको करना चाहिए, आपको अपने check all folders in mail, आपको जो सारा फोल्डर है उसमें चेक करना चाहिए, ठीक है। मैं तो आज पेन भूल गया हूँ इसलिए हाथ से मैं काम चला लेता हूँ, यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। तो गाइस पहला थिंग आपको क्या है, आपको अपना मेल का सारा फोल्डर चेक करना है, ठीक है। प्रमोशन हो गया, स्पाम हो गया, मेन फोल्डर हो गया, सबको थॉरली चेक करना है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, अगर फिर भी आपको नहीं मिलता, नेक्स्ट थिंग आपको क्या करना है, नेक्स्ट थिंग आपको करना है कंटेक्ट योर कॉलेज. आपको कॉलेज को कांटेक्ट करना है क्योंकि उनके पास भी admit card हो सकता है, ठीक है। अगर उनके पास होगा देन वो आपको प्रोवाइड कर देंगे। बट ये करने के बाद भी अगर आपके पास admit card नहीं है, ठीक है, नहीं है, देन यार क्या फ़र्क पड़ता है, admit card होने से ना होने से क्या फ़र्क पड़ता है। Admit card में बेसिकली जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होता है, Like आपका नेम, रोल नंबर, आपका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट कोड, कौन सा टाइमिंग है, वो सब के बारे में बताया गया है। बेसिकली बेसिक इन्फॉर्मेशन, आपका मोबाइल नंबर, आपका मेल आईडी, ये सब के बारे में वो इन्फॉर्मेशन है। ये सब तो आपको ऑलरेडी पता है। अगर आपके पास admit card होता तो सारा कुछ आपके पास एक ही जगह पे आपको मिल जाता, ठीक है। बट यार अगर नहीं भी है ना तो भी कोई भी दिक्कत की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि online exam में आपको admit card नहीं पूछने वाला, ठीक है। कोई भी नहीं बोलेगा admit card दिखाओ, आपको सिर्फ आईडी एंड पासवर्ड चाहिए। आईडी पासवर्ड आपको एग्जाम के वन डे पहले ही मिल जाएगा, ठीक है। अगर admit card नहीं है देन भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि admit card not mandatory, mandatory नहीं है admit card, ठीक है गाइस।
First thing complete, next thing के बारे में बात करते हैं। सो गाइस नेक्स्ट थिंग है exam is tough. So guys बहुत से स्टूडेंट बोल रहे हैं क्या भाई exam टफ होने वाला है, क्या exam बहुत सारा डिफिकल्ट होने वाला है। तो गाइस बताना चाहता हूँ मुझे जो लगता है होने वाला है, ठीक है। ऑलरेडी यार आपको पता होगा 110 क्वेश्चन आने वाले। पहले जब exam हुआ था उसमें 150 क्वेश्चन आए थे, 50 क्वेश्चन, 50 क्वेश्चन आपके पास थे एक्स्ट्रा। फिर जो नेक्स्ट टाइप का exam हुआ ऑनलाइन मोड 120 क्वेश्चन आए, अभी 110 क्वेश्चन आए, ठीक है। तो गाइज इसीलिए मतलब ऑब्वियसली पहले कंपैरिजन करो तो ऑब्वियसली थोड़ा डिफिकल्ट होने वाला है, बट ओवरऑल अगर आप ऐसे देखोगे टफ नहीं है, क्योंकि यार 100 क्वेश्चन आपको करना है, 10 क्वेश्चन आपके पास एक्स्ट्रा है, बिल्कुल ही टफ नहीं है। बट अगर आप प्रीवियसली कंपैरिजन करो तो थोड़ा आपको टफ लग सकता है, ठीक है। उसके साथ साथ टाइम आपका रिड्यूस हो चुका है पहले के मामले, 2.5 आवर आपको टाइम मिल रहा है, उस हिसाब से आपको एडजस्ट कर कर लेना, ठीक है। आप कर लोगे यार, मुझे पता है आप कर लोगे, कोई भी ज़्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं है, बस आपको ज़्यादा तुक्का नहीं लगाना, ठीक है। आपके पास टाइम है, पूरा सोच समझ के अच्छे से दिमाग का इस्तेमाल करके पढ़ाई जो किए हो उसको इस्तेमाल करके आराम से बैठ के आंसर देना, ठीक है। बिल्कुल काम एंड क्वाइट तरीके से, बिल्कुल ही पैनिक होने की जरूरत नहीं है, आराम से exam देना, बहुत अच्छे से exam देने वाला है आप सबका, ठीक है गाइस। उस खुशी में एक लाइक जरूर कर दो, ठीक है। सो गाइस ये था हमारा exam टफ होने वाला है या नहीं होने वाला है। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट है डूज। Exam के टाइम में आपको क्या करना चाहिए, कौन से कौन से चीज़ आपको करना चाहिए उसके बारे में बात करते हैं। सो गाइस सबसे पहला थिंग बी काल्म। यार जो भी मतलब ये ऑनलाइन मोड में exam हो, ऑफलाइन मोड में exam हो, जो भी मोड में exam हो, पहला थिंग exam हो या और जो भी चीज़ हो, हमेशा आपको काम रहना चाहिए। Exam में बिल्कुल ही पैनिक होने की जरूरत नहीं, बिल्कुल काम हो के आप, आप अपने घर में बैठ के exam दे रहे हो यार, घर में बैठ के आराम से अपने कंफर्ट जोन से आप exam दे रहे हो, उसमें पैनिक करने की क्या जरूरत है। इसलिए गाइस आराम से कामली आराम से exam देना, ठीक है, exam अच्छा जाने वाला है। Next thing guys sit straight. अब देख लो ना मैं ऐसे बैठ रहा हूँ, ऐसे पूरा सिट स्ट्रेट, कैमरा की तरफ फेस करना, पूरा अच्छे तरीके से स्ट्रेट होके बैठना, ऐसे नहीं ऐसे झुक जाना, ऐसे झुक जाना, इधर देखना उधर देखना, ये सब नहीं, बिल्कुल आराम से पूरा काम से अच्छे से सीधा बैठ के exam देना है, ठीक है। Next thing sit in light room. So guys आपको एक लाइट रूम में जहाँ पे अच्छी खासी लाइट आ रही हो उस रूम में आपको exam देना है, ताकि कैमरा में उनको डार्क ना दिखाई दे। अगर उनको डार्क दिखाई देगा तो आप दिक्कत में आ सकते हो, ठीक है। इसलिए गाइस अच्छा तरीके से जहाँ पे अच्छे से लाइट आ रहा होगा उस रूम में बैठ के exam देना, ठीक है। Then next thing is keep charge light with you. Guys अगर बाई चांस पावर कट हो जाता है तो पूरा अंधेरा हो जाएगा, उस टाइम किसी को कुछ भी दिखाई नहीं देगा। बट क्या जो प्रोक्टर है, जो एआई है, क्या उनको पता चलेगा आपका पावर कट हुआ है? नहीं। इसलिए गाइस आप हमेशा याद रखना ये बात, चार्ज लाइट जरूर अपने पास रखना। अगर लाइट कट भी जाता है ना, देन आपके पास चार्ज लाइट होगा, उसको ऑन कर लेना ताकि दिखाई आ जाए, ठीक है, मतलब आपका फेस एटलीस्ट दिख जाए उनको, ठीक है। इसलिए गाइस चार्ज लाइट हमेशा अपने पास रखना, ठीक है। Next thing Keep charger with you. Guys जो भी डिवाइस में आप exam दे रहे हो, लैपटॉप हो मोबाइल हो, अगर मोबाइल में दे रहे हो मोबाइल का चार्जर आपके पास होना चाहिए। अगर लैपटॉप में exam दे रहे हो देन लैपटॉप का चार्जर आपके पास डेफिनेटली होना चाहिए, ठीक है। अगर चार्ज का दिक्कत आता है देन गाइस अच्छा नहीं होगा, ठीक है। Guys as you know prevention is better than cure, इसलिए गाइस आपके पास चार्जर होना चाहिए अपने डिवाइस का, ठीक है। Next thing, keep water bottle with you. यार ये बात मतलब कोई ध्यान नहीं देता है एंड सबको सफर होना पड़ता है, ठीक है। exam टाइम में पैनिक होने का चांस है, आपका गला सूख सकता है, इसलिए गाइस पानी बोतल पास में रख लेना, ठीक है। आपके पास एक वाटर बोतल होना चाहिए। पानी बोतल अगर आपके पास में होगा देन आपको अपने सीट से उठ के जाना नहीं पड़ेगा, आराम से अगर आपको प्यास लगा तो आप वहीं से ही पानी पी सकते हो, ठीक है। इसलिए गाइस पानी एक रख लेना, ठीक है, पानी बोतल एक रख लेना अपने पास। The next thing, attend each and every question, most important, attend each and every question. यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल भी नहीं है, कोई भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना। अगर कोई भी क्वेश्चन नहीं आ रहा है तुक्का लगाओ, कोई भी मतलब उसमें दिक्कत नहीं है, बट यार सोचना समझना, अपने जो सा नॉलेज है उसको इस्तेमाल करना, उसके करने के बाद पूरा सोचने के बाद थोड़ा हो जाने के बाद ही तुक्का लगाना, ठीक है। बट क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, बिल्कुल ही छोड़ना नहीं है। अगर टाइम कम है, अगर टाइम आपके पास सपोज 10 मिनट है, आपके पास 40 क्वेश्चन बचा है अभी तक, क्या करना है अभी अगर सोचोगे तो नहीं कर पाओगे, इसलिए सारा क्वेश्चन को अटेंड करते जाओ, ठीक है। जो भी आपके मन में आ रहा है सारा क्वेश्चन को अटेंड कर लो, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन को बिल्कुल नहीं छोड़ना है। देन डोंट्स, क्या चीज़ आपको नहीं करना है, ठीक है। जो करना है वो तो मतलब सही है, जो चीज़ नहीं करना है उसको आपको ज़्यादा ध्यान देना है। क्या क्या नहीं करना है, first thing, don't move your face unnecessarily. ऐसे exam दे रहे हो, ऐसे उधर इधर उधर उधर इधर नीचे, ऐसे तरीके से बिल्कुल भी आपको नहीं करना है, ठीक है guys. Next thing, don't wake from your seat. Exam दे रहे हो, सीट से उठ के चले गए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर डॉक्टर देख रहे होंगे एंड देखेंगे आप अपने सीट में नहीं हो, फंस जाओगे, इसलिए गाइस सीट से उठ के बिल्कुल भी नहीं जाना है, ठीक है। अगर आपको जाना है मतलब कोई इमरजेंसी है, देन डॉक्टर को पूछना, अगर वो रिप्लाई देता है देन जाना, ठीक है, वो रिप्लाई नहीं देते हैं, ठीक है। तो इसलिए गाइस बेटर है सीट से उठ के बिल्कुल नहीं जाना। The next thing, don't look downward. Exam दे रहे हो, बार बार ऐसे नीचे, बार बार ऐसे नीचे, बार बार ऐसे नीचे देख रहे हो, exam दे रहे हो फिर से नीचे, फिर से नीचे, ऐसे बिल्कुल नहीं करना, ठीक है। exam देते टाइम बिल्कुल नीचे की तरफ नहीं देखना है। अगर हाँ मतलब कोई दिक्कत आ गया, लाइक अगर आपको सपोज आपको कर्सर को थोड़ा मूव करना है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाना है, तो नीचे देख के करोगे ऑब्वियसली, उसमें नहीं है। बट अगर ज़्यादा टाइम तक आप नीचे देख रहे हो, बार बार इंटेंशनल नीचे झुक के देख रहे हो, देन उस केस में थोड़ा दिक्कत हो सकता है, इसलिए गाइस उसका थोड़ा ध्यान देना, ठीक है।
नेक्स्ट थिंग जो नहीं करना है, डोंट कीप एनी गैजेट्स। आपके पास कोई भी गैजेट्स होना नहीं चाहिए, ठीक है। कोई भी मतलब ईयरफोन हो गया, कोई नॉइस कैंसलेशन डिवाइस हो गया, मोबाइल हो गया, जो सारे डिवाइस इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस है उनको आप बिल्कुल भी अपने पास नहीं रखना, ठीक है। आपके सेफ्टी के लिए बोल रहा हूँ, बिल्कुल नहीं रखना। एग्जाम इस बार थोड़ा टफ हो सकता है, ठीक है, इसलिए गाइस गैजेट से बच के रहना। Then then don't skip any question, जैसे मैं आपको बताया कोई भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है, सारा क्वेश्चन का अटेंड जरूर कर लेना है, ठीक है। Then don't panic due to AI warning. तो गाइस मैं बताना चाहता हूँ, अगर आपका थोड़ा सा ही मूवमेंट ऐसे ऐसे हुआ, मतलब थोड़ा अगर कुछ उल्टा सुल्टा हुआ या फिर थोड़ा अगर फेस अगर सही से नहीं दिखा, एआई आपको वार्निंग करेगा। मतलब इनफैक्ट हर एक मिनट में आपको वार्निंग आ सकता है, हर एक मिनट में, मतलब आप सोच रहे हो ना, लिटरली हर एक मिनट में, मतलब वन आवर में आपको सिक्सटी वार्निंग आ सकते हैं। बट उससे पैनिक होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल पैनिक मत होना। अगर आप सही में हो, कोई भी गलत चीज़ नहीं किया हो, देन गाइस आपको बिल्कुल ही पैनिक नहीं होना है, ठीक है। क्योंकि मतलब उसका एल्गोरिथम कुछ ऐसे सेट किया गया है, मतलब वो आपको वार्निंग देगा, ठीक है। थोड़ा सा अगर दिक्कत होगा वो आपको वार्निंग देगा, इसलिए गाइस उसमें ज़्यादा दिक्कत करने की बात नहीं है, ठीक है। Next thing, don't talk. Exam के टाइम में जब क्वेश्चन देख रहे हो, क्वेश्चन देखना अपने आप ही, ठीक है, अपने आप ही अपने मन में ही क्वेश्चन को पढ़ना, आंसर करना। मुंह वगैरह खोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि माइक्रोफोन का एक्सेस आप दे रहे हो, इसलिए गाइस थोड़ा ध्यान से आप एग्जाम देना, ठीक है। ये गाइस थे हमारे डूज एंड डोंट्स, ये सारे मैं आपको बता दिया। एडमिट कार्ड का इशू जो था उनके बारे में बता दिया, सब कुछ बता दिया। Lastly one thing that is here you go, best of luck. So guys definitely मैं बोल रहा हूँ बेस्ट ऑफ लक, कोई भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है। बी काम, बी क्वाइट, आराम से एग्जाम देना, बहुत ही अच्छे तरीके से एग्जाम जाएगा। जितना क्वेश्चन आ रहा है उतना करो, जो नहीं आ रहा है उसको भी अटेंड करो, कोई भी क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, आराम से क्वेश्चन को करके आना है, ठीक है। ब्रेक ए लेग, ठीक है गाइस। सो गाइस यार ये था हमारा आज का video. I hope that is valuable for you. अगर पसंद आया लाइक कर दो, शेयर कर दो। बिल्कुल पसीना पसीना हो गया हूँ, घर में बैठा हूँ यार। <laughs> सो गाइस इसलिए एक लाइक जरूर कर दो, शेयर कर दो अपने सारे फ्रेंड्स के साथ ताकि सबको इसके बारे में पता चले और सबका हेल्प हो जाए, ठीक है गाइस। सो गाइस चले चलते हैं हम आज के लिए इतने, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, love you all, जय हिंद।